जिस तरह से सत्ताधारी पक्ष की कुछ निताओं की और से सविधान बदलने की बात की जाती है आरक्षन को खत्म करने के प्रयास और उसके अगेंस्ट कई ऐसे भ्रहम पैदा किये जा रहे हैं देश के अलग-अलग कोने में सोशल मीडिया के माध्यम से या अलग-अलग माध्यम से आरक्षन के विरोध में भ्रहम पैदा करने की जो कोशिश है एट्रोसिटी एट को लगबग खत्म करने के प्रयासी हमें नजर आये है पिछले कुछ दिनों में और सबसे महत्वपुर्ण बाद जो है साल के शुरुवाती में ही भिमा कोरेगाओ का जो एहम मुद्दा है दलीद विरोधी जो बाते घटनाए पिछले चार सालों में घटी है उसके लिए संक्षित में आज हम बात करेंगे हमारे साथ जम्बुदीप पर प्रकाश अंबेटकर सर मौजूद है आई उनसे बात करते हैं और जानते हैं उनके जवाब और उनकी राय इन सभी मुद्दों पर जिस तरह से भिमा कोरेगाओ का जो मुद्दा है शुरू से एक चेहरा उबर के आया जिसके विरोध में आपने कई आंदोलन प्रोटेस्ट किये आज हमें दिख रहा है कि जो गवा है जो पूजा साकत है और ऐसे गवा है जिनके जान पर आबादा हुई है ये घटना और इसके पीछे जिस तरह से इस घटना के पीछे की जो लोगों की मनशा थी वो आज हमें साफ साफ दिख रही है इन सब घटनाओं से जो पूजा साकत के साथ हुआ है और भी गवाओं के साथ जान लेवा हमले उन पर हुए है तो इसके बार में आपका क्या कहना है और इस पर आपका क्या कहना है दीके सरकार की तोर से जिन लोगों को हमने आरूपी बनाया है भीड़े और एक बोटे को पूरी तरह से सरकार उनको बचाने के चकर में लगी हुई है और इसलिए पूजा सरकटे जो खुद गवा थी और कम्प्लेइनन थी उसकी हत्या कर दी गई है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट की जो हम लोगों की इंतजार कर रहे हैं और पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आने के बाद जो आरूपी के नाम है उन में से कुछ लोगों को हिरासत में लिया है सरकार ने हम यह कहेंगे कि सभी को हिरासत में वहाँ पर लेना चीए क्योंकि पूजा ने आत्मात्या नहीं की है उसको बदन पर जिस तरह से निशान है वो सभी निशान उसको मारा है पीता है और जब बाहर निकाला उसको कुवे से तो उसके मूँ से पानी निकलने के बज़ाए खुन निकला है तो यह संकेत करता है कि पूजा को मार पीट के बाद में उसको कुवे में धकेल लिया है यह हकीकत है और हम लोग पुलीस से यह कह रहे हैं आप इसकी तुरंट इंक्वाइरी करो यह सबसे बड़ी बात है जो आयो हो उसको भी हम लोग ने समझाने की कोशिश की कि यह सरकार आती है और चले जाती है लेकिन आप पर्मनेंट हो अगर कहीं कुतराई आपके यहां से दिखिए इस इंक्वाइरी में तो आपके खिलाब भी चार्जिस होंगे सप्रेशन के और फिराल फिर आप भी उसमें फस सकते हो पुलीस हमको यह कह रही है कि यह हम लोग जो है वो किसी प्रकार की दबाने की बात नहीं कर रहे हैं तथ्या को लेकि हम लोग चल रहे हैं मेरी ख्याल से पुलीस डिपार्टमेंट पूरी तरह से सरकार के दबाव के अंदर चल रहा है यह दिखाई दीता है जिस तरह से सविधान को लेकर बाते चल रही थी पिछले दिनों में सविधान बदलने तक की बाते सक्ताधारी की पक्ष के जो नेता है नेतागन है उनके तरफ से की गई आपको लगता है इस सरकार की मनशा कई ना कई सविधान की विरोध में ही है जिस तरह से पिछले दिनों में जो दलीतों पर अन्या हुआ उना से लेके आज सहारनपुर में फिर एक बार जो भीमारमी के अद्देक्ष उनके भाई की हत्या सर सरकार जो है उनकी अपनी एक फिलाजोफी है उनकी अपनी एक कहनत है उन्होंने उस वक्त भी सर्विधान नहीं मना और आज भी सर्विधान नहीं मना लेकिन सर्विधान के माद्यम से वो सरकार बनाना चाहते है जहां पर बना लिया और आज दुबारा वो है कि हम लोग सर सरकार में इसलिए आएं कि सविधान बदलने के लिए तो ये खुदी बात है कि ये सविधान बदलते बदल के ही रहेंगे अगली बार अगर ये चुनाओं में आते हैं तो रही बात उना की है सारंगपूर की है तो इनको ये ही दिखाना है कि लौ और बिगड़ गया है लौ order चल नहीं सकता, ये सविधान की वज़े से चल नहीं सकता और किसी ना किसी तो भी बहाने के माद्यम से अब ये सविधान बुड़ा हो गया है अब इसको बदलने की जुरूरत है ये आस्ते आस्ते वो बाते ले आ रहे हैं और इसलिए देश में आशांती कैसे फैले दंगा कैसे हो इसी का ही एक नतीजा जो है वो दिखाई दे रहा है आज मैं कहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट भी जिस तरह से जज्ज्मिन देता है यही बात दावरी के वक्त भी आई कि डावरी के कानून का दुरुप्योग होता है और डावरी का कानून दुरुप्योग होने की वज़े से उनने का भी है सीधे सीधे जो एरेस्ट है उसको कहीं न कहीं तो भी रोक लनाए दी सुप्रीम कोर्ट ने उस पर कोई टिपनी नहीं कियी इंटरफिरेंस नहीं किया लेकिन एक्रोसिटी एक के अंदर भी कोर्ट ने ये कहा कि इसमें कुछ ऐसे लोगों पर आरोप किये जाते है कि जिस पर आरोप नहीं होना चीए और इसलिए उन्होंने प्री इंक्वाइरी की इंक्वाइरी लगा दी मतलब मनु के न्याई विवस्ता में चाहे वो शुरुल कास्ट हो और चाहे वो स्त्री हो एक समान है लेकिन सुप्रीम कोट के न्याई में स्त्रीयों को अलग न्याई है और शुरुल कास्ट और शुरुल ट्राइब को अलग न्याई है ऐसी एक परस्तिती है तो मेरे ख्याल से ये जो सुप्रीम कोर्ट का अपना जो कॉंट्रेडिक्शन है ये ये खाफी बड़ी पहमाने पर लोगों के दिल और दिमाग पे चोट कर रहा है और इसलिए वो सत्तर्ख है कि हम लोग सविधान बदलने नहीं देंगे सर पिछले कुछ दिनों से हिंदुत्ववादी जो सोच है वो सोशल मीडिया के माद्यम से हो अपनी मन मर्जी चलाने का प्रयास कर रहे हैं और हमें जैसे कई भगवाधारी जो लोग है वो जिस तरह से नमाज का जो मुद्दा है या अलग ऐसे कई जो सवेदेंशन मुद्द है लगातार उस पे घात पर घात करके देश का जो विवस्ता है उसको बिगाड़ने का प्रयास करते हैं तो आपको नहीं लगता जो यह सोच है जो हिंदुत्ववादी सोच है उसको एक ही ऐसी समता-स्वतनतता और बंधूता की सोच जो सविदान हमें देता है वो शक्षम है जो कि बाबा साथ की सौच है और यही इस सोच को पूरे पुर्जोर तरीके से विरोध कर सकती है तो ऐसी सोच में जिस तरह से ये आज हम देख रहे हैं जिस तरह से दलितों पर अत्य अज़ार हो रहे हैं आपको नहीं लगता है कि ये जो है अभी पहले तो बाबा साब की सोच पर ये लोग वार कर रहे थे अब सीधा डायरेक्ट समाज पर इनका कॉंसेंट्रेट है देखे मैं कहूं कि यहां जो हम लोग जो हिंदू विचारदारा की बात करते तो हिंदू विचारदारा दो किसम की एक वैदिक हिंदू विचारदारा है कोई जो मनुसमूर्टी पर चलती है और दूसरी विचारदारा है जो संतों के वानी पर चलती है उनके काहा पर चलती है यह दोनों अलग अलग है यहां जो संतों की वानी मानने वाले हिंदू थे वो सत्तर साल यहां पर राजनीती कर रहते तब किसी को इतराज नहीं था तकलीफ नहीं थी लेकिन ये जो वैदिक हिंदू मनुवादी मानने वाले जो है वो सत्ता में आने के बाद उन्होंने अपनी बात थोपने के लिए कहीं हत्कंडे शुरुवात किये उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि टीवी के माद्य हम से सोशल मीडिया के माद्य हम से अत्याचार जो किया जाता है उसको फिल्मिंग किया जाता है और उसको फिर पब्लिशाइज किया जाता है ये मेरे ख्याल से इसके पहले नहीं हुआ इनके काल में हुआ है तो लोगों ने ये सोचना चीए कि ये जो orchestrated killings है ये orchestrated killings और हम लोग जो S.I.E.S. के जो demo दिखाए जाते है killings के उन में और इसमें अंतर क्या है हम लोग अगर उनको terrorist कर रहे है तो ये भी संगतन terrorist है दोनों का तरीका ये की है ये मेरी ख्याल से यहां के middle class ने समझना चीए आज वो मुसल्मानों के साथ खिलवाड कर रहे है नमास के बारे में हूँ गोश के बारे में हूँ या जनावर ले जाने के आस पास हो या और किसी मुद्दे को लेके वहाँ पर हो लेकिन एक जनावरी को जो हाथसा हुआ वो तो सभी हिंदू थे उसमें तो कोई मुसल्मान था ही नहीं हिंदू के विवस्ता के खिलाफ की लड़ाई थी पेश्वाई जो वैदिक हिंदू धर्म मानती है उनके खिलाफ ये संतों वाले हिंदू जो थे उन्होंने उनके साथ में लड़ाई की अब हम लोग ये पूछते है कि या आपने हिंदूों को क्यों मारा ये पहले पता है आलुतिदार बलुतिदार जो उस एक तारी को अपने पूर्खों को याद करने मनन करने वहाँ पर आये थे उनको आपने क्यों पीटा और मारा इसका खुलासा दी दिये तो ये तो अब अजगर बन चुका है मुसल्मान जब उसको गोश नहीं में दे रहा है तो वो हिंदूओं को ही गोश अपना बना रहा है तो इस बात का जो है मेडल क्लास ने सूचना चीए कि क्या उसको इनकी खुराक बनना है जिस तरह से एक गरीब तपका जो है दलित समुदा है अगर उस पर कोई अन्या अत्याचार होता है तो एक अत्यार की तरह अपना सकता है उसको अपनाया जा सकता है तो जिस तरह से पिछले कुछ दिनों पर एक्ट्रोसिटी कानून को लेकर जो बदलाव करने के प्रयास हमें दिखे तो उसके बारे में आपका क्या कहना है दिखे मैंने जैसे कहा कि Atrocity Act का दुरुपयोग हो रहा है गैर वेवार हो रहा है ऐसे Supreme Court का क्याना है लेकिन जो डावरी की प्रोविजन है IPC में उसका भी दुरुपयोग हो रहा है ये Court के सामने कहीं बाहर बात आई है और उस पर चर्चा भी हुई लेकिन Supreme Court ने डावरी के कानून के अंदर किसी प्रकार का हस्तक्षिप नहीं किया ना उस पर किसी प्रकार की पाबंदी लगाई लेकिन Atrocity Act के नीचे जब मामला आया तब उन्हेंने जो है उस पर एक तरीके से पाबंदी लगाई प्री इंक्वाईरी की बात लगाई और प्री इंक्वाईरी के माध्यम से उस कानून का जो डर था वो डर निकालने की कोशिश की है या वो डर को खतम कर दिया है तो यह थे हमारे साथ भारीप के नैशनल प्रेसिडेंट बाड़ा सब अमबेट कर जिनोंने सबेदेंश लमुद्दे जैसे की का मुद्दा है उस पर भी सिलसे लिवार तरीके से अपनी राय रखी है हमारे इस जम्बू दिप वेब पोर्टल को आप लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें धन्देबाद